कक्षा तीन, पर्यावरण अध्ययन, आसपास, अंक बीस, बूंद बूंद से। तो बूंद बूंद यानी कि जो पानी का जो बूंद होता है, एक बूंद छोटा सा, ठीक है, जो गिरता है एकदम टपकता है बारिश में, बारिश की जो बूंदें होती है वैसा ही पानी का बूंद। तो वैसा है कि पानी बहुत ज़रूरी है, हमें पानी पीने के लिए चाहिए, नहाने के लिए चाहिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए पानी चाहिए। लेकिन कुछ जगह पे पानी नहीं मिलता होता है, जैसे रेगिस्तान होता है, वहाँ पे पानी के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है लेने के लिए। ठीक। माधव राजस्थान के बज्जू गांव में रहता है। तो राजस्थान का गांव है एक बज्जू गांव। गांव में देखो तो चारों ओर रेत ही रेत दिखाई देती है। तो वो रेगिस्तान है तो वहां पे रेत ज्यादा है। जब कभी रेत नहीं उड़ती तब कुछ घर दिख जाते हैं। तो हवा आती है तो उसकी वजह से जो जमीन की रेत है वो हवा में उड़ती है, ठीक। लेकिन जब रेत नहीं उड़ती तो कुछ घर दिखाई देते हैं क्योंकि लोग वहां पे रहते हैं। माधव के घर में सब परेशान है। परेशान यानी कि वो दिक्कत में, उसको कुछ समस्या है। वैसे ही हर साल गर्मियों में पानी की बहुत कमी होती है, यानी कि पानी मिलता है लेकिन उनको जितना चाहिए उतना नहीं मिलता, तो उसको कहते हैं कमी। इस साल तो बिल्कुल ही बारिश नहीं हुई। तो जो बारिश होती है मॉनसून में होती है, बारिश की सीजन में, ठीक है, जाड़े जाड़े की ऋतु में, तो वो नहीं हुई बारिश। तो बारिश नहीं हुई होगी तो तालाब में पानी नहीं गया होगा, जमीन में से धीरे धीरे करके जो पानी जमीन के अंदर जाता है, जो कुएं से निकालते हैं, वो भी नहीं गया होगा। तो उस वजह से पानी की कमी है। अब उसकी माँ और बहन को और भी दूर जाना पड़ता है पानी लाने के लिए। तो यहाँ पे देखो दिया हुआ है, ये उसका गांव है बज्जू गांव। तो उसकी माँ और बहन है, तो ये देखो पानी के लिए कितने दूर तक चल के जाते हैं, फिर ये छोटे से तालाब में से पानी लेते हैं, फिर वापस जाते हैं। तो उनको बहुत ही वक्त लगता है और थक भी जाते हैं। पास वाली बावड़ी सूख जो गई है, तो बाजू में जो पानी मिलता था छोटी सी बावड़ी में, तो वो सूख गया है, ठीक है, कम पानी था तो वो खत्म हो गया। हर रोज चार घड़े पानी जुटाने में ही कई घंटे निकल जाते हैं। चार घड़े यानी कि ये एक घड़ा, उसमें एक बार पानी भरा, तो वैसे ही चार बार पानी भरेंगे तो चार घड़े पानी हो गए, तो उसमें ही घंटे निकल जाते हैं, ठीक है। दिन में चौबीस घंटे होते हैं, उसमें से कुछ घंटे निकल जाते हैं। गर्म रेत में चल चल कर उनके पैर तो जलते ही है, छाले भी पड़ जाते हैं। तो इन इन्होंने चप्पल नहीं पहनी हुई, तो गर्म रेत में जब चलते हैं, अब रेत गर्म जल्दी हो जाती है तो उनके पैर जलते हैं, पैर भी गर्म हो जाते हैं और छाले भी पड़ जाते हैं। ठीक है, छाले यानी कि वो कट जाते हैं, वहाँ की जो चमड़ी होती है वो थोड़ी कट जाती है, लाल लाल हो जाती है, क्योंकि ये गर्म रेत में चल रहे हैं। गांव में खुशी की लहर तब उठती है जब कभी रेल से पानी आता है। तो रेलवे से पानी आता है डिब्बे में, ठीक है, तब वो खुशी की लहर हो जाती है, सब खुश हो जाते हैं, सबको मजा आता है। ठीक है। माधव के पिताजी ऊंट गाड़ी में पानी लाने जाते हैं। ऊंट गाड़ी क्या होती है कि आगे ऊंट होता है और पीछे छोटा पहियों वाली गाड़ी लगा देते हैं और ऊंट उसको खींचता है, तो उसमें वो पानी लाने जाते हैं उसके पिताजी। पर ऐसा मौका अक्सर नहीं आता। तो ये जो मौका है रोज रोज नहीं आता, कोई कोई बार वो जाते हैं। लोग पानी का इंतजार करते ही रह जाते हैं। इंतजार यानी कि उसके लिए रुकते हैं कि कब आएगा कब आएगा। कुछ लोग बारिश का पानी इकट्ठा करते हैं। तो बारिश का पानी हम टंकियों में भी रख सकते हैं, तो उसमें हम बचा सकते हैं। यह खास तरह से किया जाता है टांका बनाकर। तो ये देखो, ये टांका बना हुआ है, इसमें जो पानी होगा बारिश का पानी, तो वो उसके अंदर ही रहेगा, जिससे क्या होगा कि जब गर्मी होगी, बारिश नहीं होगी, तो उस वक्त वो पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या तुम जानते हो टांका क्या होता है? तो टांका प्लास्टिक का भी आता है और ईंटों से ऐसे इमारत की तरह भी बनाया जाता है। और इसे कैसे बनाते हैं? आंगन में गड्ढा बनाकर उसे पक्का करके टांका बनाते हैं। तो जो जमीन है उसके अंदर ऐसा गड्ढा करने गड्ढा करने का, तो ये देखो ये जमीन है, तो यहाँ पे इसको खोद के गड्ढा कर दिया पड़ा। उसके बाद ये हो गया टांका। टांके को ढक्कन से बंद रखते, तो इसके ऊपर एक ढक्कन लगा देंगे। टांके के लिए घर की छत को कुछ ढलवा बना देते हैं। तो ये जो छत है ऊपर की, उसको ढलवा बना देते हैं। इससे क्या होता है कि पानी है वो टांके के अंदर जाए वैसा। पानी हमेशा ऊपर से नीचे तरफ की ओर जाता है, ठीक है। जैसे कि ऐसा है तो ऐसा पहाड़ है तो क्या होगा, पानी ऊपर से नीचे की ओर जाए, तो वो जैसे ही जाए तो उसको ऐसे बनाएंगे कि ये टांके के अंदर वो पानी जाए।
जिससे छत पर गिरा बारिश का पानी नाली के द्वारा नीचे टांके में इकट्ठा हो सके। नाली यानी कि ऐसी पाइप होती है, ऐसी पाइप होती है, आपने देखी होगी, तो उससे वो आ जाए। छत की नाली पर जाली लगा देते हैं जिससे कूड़ा कचरा टांके में न जा सके। कि जाली कैसी होती है, जैसे कि चाय बनाते हैं तो चाय की एक जाली में से उसको निकालते हैं चाय, जिससे क्या होता है कि जो कचरा होता है कूड़ा छोटा छोटा वो नहीं जाता टांके में और अच्छा पानी ही जाता है। यह पानी साफ करके पीने के काम में लाया जाता है। तो पानी को फिर फिर बाद में साफ कर देते हैं, क्योंकि बारिश का पानी है तो उसमें थोड़ी बहुत धूल होती है, तो उसको एकदम पतले कपड़े से उसको साफ करके पिया जाता है। कभी कभी गांव के एक टांके से माधो को भी पानी लेने देते हैं। तो गांव है तो उसका टांका है तो उससे वो माधो है वो पानी ले लेता है। सोचो पानी की कमी से लोगों को क्या क्या परेशानियां होती होगी। तो पानी की कमी हो तो उनको ना कि एक रोज नहाते हैं तो उनको फिर दो या तीन दिन में नहाना पड़े, ठीक है। बाकी जो पानी हम खेतों में इस्तेमाल करते हैं, पौधों को देते हैं, वो भी हमें पानी कम देना पड़े, क्योंकि पानी अगर कम हो तो हम पौधे को भी कम ही देंगे, ऐसा होगा। इसलिए पानी हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये देखो एक चम्मच में कितनी बूंदे, तो एक चम्मच में पांच या छह बूंदे होगी। एक कटोरी में कितने चम्मच, तो ऐसे एक कटोरी हम एक एक चम्मच भर के भरे तो ऐसी आई थिंक दस या पंद्रह जितनी होगी चम्मच, जिससे ये कटोरी भर जाए। एक मग में कितनी कटोरी, तो मग बड़ा है तो ऐसी चार कटोरी हम डालेंगे तो ये मग भर जाए। एक बाल्टी में कितने मग, तो बाल्टी में हम पंद्रह मग डालेंगे, पंद्रह, तो ये बाल्टी भर जाएगी। तो इस तरह से ये है पानी की बूंद। तो पानी की हर एक बूंद जरूरी है।